हेलो फ्रेंड्स, आज डिस्कस करने वाले हैं वर्टिगो, चक्कर आना। अपने लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था फेंटिंग, बेहोश हो जाना। तो दोस्तों चक्कर आना, सर घूमना ये एक अलग टर्म है और फेंटिंग, बेहोश हो जाना ये एक अलग चीज़ है, जैसा कि हम अपने लास्ट वीडियो में बता चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं Dr Digvijay Chauhan आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले बहुत ही बेसिक और छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। दोस्तों हमारी बॉडी को बैलेंस अवस्था में बनाए रखना, जब हम चलते हैं तो हमारे कदम, हमारे स्टेप सही जगह पड़े, इसके लिए हमारा इंटरनल ईयर, जी हाँ, हमारे इंटरनल ईयर में ऐसी व्यवस्था की गई है कि वहाँ से हमारा बैलेंस मेंटेन होता है। तो हमारे कान का जो प्राइमरी फंक्शन है, जो पहला काम है, हमारी बॉडी को बैलेंस करना है, ना कि सुनना। सुनना सेकेंडरी फंक्शन में आता है। यही कारण है जिन मरीजों को बार-बार चक्कर आते हैं उन्हें जनरल फिजिशियंस जो होते हैं ईएनटी डॉक्टर के पास, जो नाक कान गले के, जी हाँ, कान के डॉक्टर के पास रेफ़र कर देते हैं कि एक बार जाके अपना कान ज़रूर चेक कराएं। चलिए अब जान लेते हैं वर्टिगो की डेफिनेशन या परिभाषा। दोस्तों वर्टिगो सिंपली अगर कहें तो दो चीज़ आपको महसूस हो सकती हैं। या तो आपको ऐसा लग सकता है कि आप जो भी देख रहे हैं वो आपके सामने घूम रहा है। दूसरा, या आपको खुद ऐसा फील हो सकता है कि आपका सर जो है वो घूम रहा है, आपको स्पिनिंग सेंसेशन महसूस होगी। दोस्तों अगर कारणों की चर्चा करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा वर्टिगो, जी हाँ, चक्कर आना ये खुद में एक बीमारी ना हो के कई सारी बीमारियों का लक्षण हो सकता है। जी हाँ, बहुत सारी ऐसी बीमारी हैं जहाँ पर आपको वर्टिगो, चक्कर आना दिखाई दे सकता है। लिस्ट बहुत बड़ी है, उदाहरण के रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे आपका बीपी ज़्यादा हो जाए या बीपी कम हो जाए, बहुत सारे अल्कोहलिक इंटेक, जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल या दारू पीते हैं उनका भी सर घूम सकता है। प्लस डिहाइड्रेशन, पानी की कमी हो जाना, माइग्रेन, यहाँ तक कि सडन एक्सीडेंट, जी हाँ, छोटा एक्सीडेंट हो या बड़ा एक्सीडेंट हो, आपका सर घूम सकता है। उसके अलावा न्यूरोलॉजिक बीमारी हो जाए, आपको दिमागी कोई बीमारी हो, कई सारी बीमारियाँ दोस्तों। पर हमें घबराना नहीं है क्योंकि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट सिम्टम पे बेस्ड होते हैं। हम लोग सिम्टम टोटलिटी पे ट्रीटमेंट करते हैं, तो अगर हम सही मेडिसिन सेलेक्ट करेंगे तो हमारे मरीज़ को ज़रूर आराम मिलेगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए जान लेते हैं होम्योपैथी में कौन सी ऐसी बेस्ट मेडिसिन है जो वर्टिगो में बेस्ट रिजल्ट देती है। अगर आपको मरीज़ में लक्षण नहीं समझ में आ रहे हैं और कई बार ऐसा होता है कि कमजोरी की वजह से चक्कर आते हैं, तो अगर कमजोरी की वजह से आपको चक्कर आ रहा है तो आप पेशेंट को अल्फ़ा अल्फ़ा नाम का मदर टिंचर सुबह दोपहर शाम 20 बूंद आधे कप पानी में मिला के लगभग एक सप्ताह तक दें और साथ फेरम फॉस सिक्स एक्स सुबह दोपहर शाम लगभग 4 से 6 टैबलेट गर्म पानी में घोल के दें। और एक और मेडिसिन दोस्तों वेनेडियम 30 पावर में, जी हाँ, इसे भी आपको सुबह दोपहर शाम तीन से चार दिन आप दे सकते हैं। आप देखेंगे जो आपकी कमजोरी है वो भी दूर होगी और कमजोरी की वजह से जो चक्कर आते थे वो भी काफ़ी कम हो जाएंगे। अब दोस्तों लक्षणों की बात करेंगे और उन्हीं पर आधारित दवाएं हम बताएंगे। सबसे पहली मेडिसिन दोस्तों बेलाडोना थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम लगभग चार से पाँच दिन लेंगे। ऐसे मरीज़ जो काफ़ी देर तक बैठे रहते हैं और जब उठते हैं तो उनकी आंख के सामने अंधेरा छा जाता है और चक्कर सा आ जाता है। जी हाँ, अगर आपको स्टूपिंग मोशन से, मतलब आप सर झुकाकर नीचे बैठे हुए हैं और अचानक से खड़े हुए हैं और आपको चक्कर आ गया, तो बेलाडोना आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे देगा। नेक्स्ट मेडिसिन जेलसीमियम थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम लेंगे, तीन से चार दिन। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जहां पर आपको डिजीनेस, ड्राउजीनेस और डलनेस महसूस हो रहा है। जी हाँ, आपको हल्का सा चक्कर आ रहा है, आपको हल्की कमजोरी सी महसूस हो रही है, आपको सर भारी भारी सा लग रहा है, तो आपको जेलसीमियम बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देगा। अगर इसी के साथ में आपको प्यास की भी कमी लगती है, आपको ऐसा लग रहा है कि आप नॉर्मल पानी से कम पानी पी रहे हैं, तो gelsemium is the best medicine. Next medicine है दोस्तों कैलकेरिया का आप थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम लगभग तीन से चार दिन लेनी है। दोस्तों ऐसे पेशेंट जिन्हें ऊंचाई पर चढ़ने पर, जी हाँ असेंडिंग मोशन, जैसे सीढ़ियाँ चढ़ते हैं और चक्कर आता है, तो कैलकेरिया का आप खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट पेशेंट जो नीचे जाने पर, जी हाँ जिन्हें सीढ़ियों से उतरने पर सर में चक्कर सा महसूस होता है, तो उन्हें बोरेक्स थर्टी सुबह दोपहर शाम लगभग चार से पाँच दिन तक लेनी है। और ऐसे पेशेंट जिन्हें ऊंचाई से नीचे देखने पर चक्कर महसूस होता है दोस्तों, तो अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम ले लें, लगभग तीन से चार दिन आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। नेक्स्ट मेडिसिन दोस्तों अर्निका मोंटेना, इसे भी थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम तीन से चार ही दिन लेनी है। ऐसे पेशेंट जिनके साथ कभी इंजरी हुई थी, कभी उन्हें चोट लगी थी और अब उन्हें चक्कर आते हैं, बार बार कुछ भी काम करने पर सर घूमता है, तो अर्निका काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स दे देगी। नेक्स्ट मेडिसिन दोस्तों कोनियम मैक थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम ऐसे पेशेंट जिन्हें सर्वाइकल रीजन में पेन रहता है, जी हाँ गर्दन में दर्द रहता है, सर्वाइकल की थोड़ी सी प्रॉब्लम है, और स्पेशली जब वो बेड पर लेटते हैं और अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, इधर से उधर करवट बदलते हैं और उनका चक्कर जैसा फीलिंग आती है, तो दोस्तों कोनियम मैक थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम तीन से चार दिन आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट दे देगा। नेक्स्ट मेडिसिन दोस्तों थीरीडियन थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम लगभग तीन से चार दिन लेनी है। ऐसे पेशेंट जिन्हें बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ सुनते ही या जैसे ही वो अपनी आंखें बंद करते हैं उन्हें चक्कर जैसा फील होता है, ऐसा लगता है कि उनका सर घूम गया आंख बंद करने पे, तो थीरीडियन उन्हें बहुत ही अच्छे रिजल्ट दे देगी। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों अम्ब्रा ग्रीशिया थर्टी पावर में, इसे भी आपको सुबह दोपहर शाम लगभग एक हफ्ते तक देनी है। ये बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है बूढ़े लोगों के लिए। जी हाँ, एजेड लोग, ऐसे लोग जो चलते हैं और उन्हें चक्कर आता है और इस चक्कर को रोकने या प्रिवेंट करने के लिए वो वहीं पर बैठ जाते हैं डर के कि कहीं बेहोश ना हो जाए। अगर ये लक्षण आपको मिल जा रहा है तो अम्ब्रा ग्रीशिया आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे देगा। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन है दोस्तों फॉस्फोरस थर्टी पावर में सुबह दोपहर शाम लगभग तीन से चार दिन लें।
ऐसे पेशेंट जिन्हें फूल की खुशबू से, जी हाँ, अगर सुगंध आती है कहीं से भी और उन्हें चक्कर जैसा महसूस होता है तो फॉस्फोरस काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स दे देगा। दोस्तों लिस्ट ऑफ मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा है, पर ये बेस्ट मेडिसिन मैंने आपको बताई है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।